दोस्तों नमस्कार, मैं जगन्नाथ गौतम Desh Rojana यूट्यूब मंच से आज जो मैं आपके साथ बातचीत करने वाला हूं वो ये है कि chandrashekhar azad ravan क्या बसपा और मायावती का विकल्प बनने जा रहे हैं। जिस तरीके के संघर्ष से वो अपने दम पर उत्तर प्रदेश की नगीना सीट से 1.5 लाख से ज्यादा मतों से जीतकर लोकसभा के मंदिर में पहुंचे हैं, उससे तो ऐसा ही लगता है कि आने वाले वर्षों में चंद्रशेखर आजाद बसपा का विकल्प बनेंगे, मायावती का विकल्प बनेंगे और मान्यवर काशीराम जहां राजनीति को छोड़कर चले गए थे वहां से वो इसको आगे बढ़ाने का काम करेंगे। दोस्तों, चंद्रशेखर आजाद ने मीडिया को दिए अपने एक इंटरव्यू में दावा किया है कि हम यानी चंद्रशेखर और bhim army के सैकड़ों हजारों कार्यकर्ता बाबा साहब अंबेडकर, बाबा फूले, मान्यवर काशीराम और मायावती जी के सपनों को पूरा करेंगे। मायावती जी का नाम लेना चंद्रशेखर द्वारा एक बड़ी बात है, वह सोची समझी नीति है। इसमें दो राय नहीं है कि चंद्रशेखर आजाद ने बहुत प्रयास किए, बुआ बुआ कह के वो उनसे मिलने का समय मांगते रहे, लेकिन मायावती ने कभी उनको सम्मान नहीं दिया, बल्कि उनको एक तरीके से प्रताड़ित किया, भाजपा का एजेंट बताया और न जाने कितने अनर्गल आरोप लगाए। लेकिन दोस्तों, ताज्जुब की बात यह है कि चंद्रशेखर ने कभी भी एक भी शब्द सुश्री मायावती के खिलाफ नहीं बोला, हमेशा उनका नाम सम्मान के साथ लिया। और आज जब वो अपनी नई पार्टी बना चुके हैं, सांसद बन चुके हैं, उसके बावजूद भी वो मायावती जी के काम को आगे बढ़ाने की बात कर रहे हैं। मायावती जी ने जहां कारवां छोड़ा है उसको आगे ले जाने की बात कर रहे हैं। यानी वो न तो बसपा को अपना विरोधी मानते हैं, न बसपा कार्यकर्ताओं को अपना विरोधी मानते हैं, ना मायावती जी को अपना विरोधी मानते हैं, बल्कि हमेशा मायावती जी के आशीर्वाद की बात करते हैं। तो इसका जो रिजल्ट निकल रहा है, नतीजा निकल रहा है, वो ये है कि बसपा का जो यूथ विंग है, जो तेज तरार पढ़ा लिखा तबका है, वो चंद्रशेखर की तरफ आगे बढ़ रहा है, उनके साथ जुड़ रहा है। और ये जुड़ने का इससे बड़ा और कोई परीक्षा नहीं हो सकती कि उन्होंने अपने अकेले दम पर नगीना से लोकसभा का चुनाव जीता। उन्होंने बहुत कोशिश की इंडिया गठबंधन का सहयोग लेने के लिए, चंद्रशेखर जी से भी बातचीत की, जो जाट समाज के नेता भाजपा में चले गए इंडिया गठबंधन को छोड़कर, उनसे भी उनकी दोस्ती रही, नाम आप जानते हैं, लेकिन किसी ने चुनावों में उनका साथ नहीं दिया। दोस्तों, यदि उन्होंने दावा किया है कि यदि आजाद समाज पार्टी bhim army को इंडिया गठबंधन अपने साथ लेता, शामिल करता, तो इंडिया गठबंधन की सीटें और बढ़ सकती थीं। इस बात में दम लगता है। तो दोस्तों, कि मैंने एक पीछे वीडियो बनाया था कुछ समय पहले कि जो हालात दिख रहे हैं, और इन चुनावों में भी न केवल उत्तर प्रदेश बल्कि जहां जहां भी अन्य प्रदेशों में मायावती जी ने बसपा के उम्मीदवार खड़े किए, एक भी उम्मीदवार जीत नहीं पाया। जबकि चंद्रशेखर ने न केवल भाजपा के ओम कुमार और इंडिया गठबंधन के जो कैंडिडेट थे पूर्व जज मनोज सिंह को हराया और नगीना में चंद्रशेखर के सामने बसपा के उम्मीदवार सुरेंद्र सिंह को मात्र 13,272 मत मिले। लोगों की भावना ये थी, बहुजन समाज की भावना ये थी कि कम से कम मायावती जी को चंद्रशेखर के सामने अपना उम्मीदवार नहीं खड़ा करना चाहिए था, लेकिन वो तो उनको हराना चाहती थी, सब उनको हराने में लगे हुए थे। इंडिया गठबंधन भी साथ नहीं दे रहा था, बसपा साथ नहीं दे रही थी, अखिलेश ने यादव ने साथ नहीं दिया। उसके बावजूद बहुजन समाज के उन सदस्यों ने, कार्यकर्ताओं ने रात दिन मेहनत की और चंद्रशेखर को जिताकर लोकसभा में भेजा।
मैं चंद्रशेखर, जो लोकसभा का सदस्य निर्वाचित हुआ हूं, सत्यनिष्ठा से प्रतिज्ञान करता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगा तथा जिस पद को मैं ग्रहण करने वाला हूं उसके कर्तव्य का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूंगा। नमो बुद्धाय, जय भीम, जय भारत, जय संविधान, जय मंडल, जय जोहार, जय जवान, जय किसान। भारतीय संविधान जिंदाबाद, भारतीय लोकतंत्र जिंदाबाद।
ताज्जुब की बात ये और है कि मुस्लिम समाज ने चंद्रशेखर का पूरा साथ दिया और भविष्य में ये भविष्यवाणियां की जा रही हैं कि आने वाले समय में चंद्रशेखर जिस तरीके से तपकर, संघर्ष करके, जेलों में जाकर, उन पर दर्जनों मुकदमे हैं, लेकिन वो बंदा कभी जुल्मों के सामने डरा नहीं, घुटने नहीं टेके, जेलों में रहा। और जो उसने वादा किया था, bhim army के योद्धाओं ने दावा किया था कि बाबा साहब फूले महाराज, काशीराम जी, इवन मायावती जी ने जो कारवां को जहां छोड़ा है, हम इसको उसी उम्मीद के सहारे आगे लेकर जाएंगे और आजाद समाज पार्टी को बहुजन समाज की आवाज बनाएंगे। और bhim army के जो लोग हैं वो दावा करते हैं, चंद्रशेखर दावा करते हैं कि आने वाले वक्त में हम बहुजन समाज की सबसे बड़ी ताकत बनकर उभरने वाले हैं, उनकी आवाज बन चुके हैं और बनने वाले हैं। हमें कोई डरा नहीं सकता, हमें कोई धमका नहीं सकता, हमें कोई लोभ लालच से अपनी तरफ कर नहीं सकता। हमारे निशाने पर सिर्फ बहुजन समाज को सम्मान दिलाना है, उनके साथ होने वाले अपमान को खत्म करना है, उनके खिलाफ होने वाले जुल्मों को खत्म करना है। न केवल बहुजन समाज बल्कि समाज के जिस तबके पर भी जुल्म होगा, आजाद समाज पार्टी, bhim army के लोग वहां पर खड़े मिलेंगे। चाहे वो महिलाओं का मामला हो, चाहे किसानों का मामला हो, चाहे पहलवान बहनों का मामला हो, चाहे राजस्थान, एमपी, उत्तर प्रदेश, कहीं भी किसी भी जाति के वंचित समाज के या अगड़े समाज के साथ, बहनों के साथ जहां भी जुल्म दिखा, bhim army के सैकड़ों कार्यकर्ता वहां पहुंचने में देर नहीं लगाते हैं। और यही बातें हैं जिससे कि बहुजन समाज उनकी तरफ झुक रहा है, उनको अपना रहा है। और उसका सबूत है बसपा के विरोध, मायावती जी के विरोध, इंडिया गठबंधन के विरोध और अखिलेश जी के विरोध, या यूं कहें कि सारी पार्टियों के विरोध के बावजूद जितने धमाकेदार जीत चंद्रशेखर आजाद ने नगीना से प्राप्त की, वो काबिल तारीफ है। और उससे bhim army का मनोबल बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है। और जीतने के बाद जिस तरीके से उनका स्वागत हो रहा है। सैकड़ों लोग रोजाना उनसे मिलने के लिए पहुंच रहे हैं, उनके साथ सेल्फी खिंचवाने के लिए बेताब हैं। इस चुनावों के बाद बड़ी तादाद में ये बताया जा रहा है कि बसपा से जुड़े सैकड़ों हजारों कार्यकर्ता bhim army से जुड़ने वाले हैं और जो bhim army है वो बहुजन समाज की बहुत बड़ी ताकत आने वाले वर्षों में बनने वाली है। चंद्रशेखर ने एक बात और मीडिया से कही है कि मेरा पड़ाव सिर्फ लोकसभा नहीं है, मैं लोकसभा में तो बहुजन समाज की आवाज़ बनूंगा ही, बहनों की तो आवाज़ बनूंगा ही, वंचित समाज की तो आवाज़ बनूंगा ही, लेकिन जुल्म के खिलाफ, वंचित समाज के जुल्म के खिलाफ, बहुजन समाज के साथ होने वाले जुल्म के खिलाफ हम पहले के तरह ही सड़कों पर संघर्ष करते मिलेंगे। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का मुद्दा कि क्या चंद्रशेखर आजाद उगता हुआ सूरज है, मायावती डूबता सूरज है, और इस तरफ जो इशारा नगीना सीट से जीत से हुआ है तो लगता तो ऐसा ही है। उत्तर प्रदेश में या पूरे देश में बसपा द्वारा एक सीट भी नहीं जीतना और चंद्रशेखर का अकेले अपने दम पर लोकसभा पहुंचना, ये बहुत बड़ी घटना है। और आने वाले समय में आप भी देखेंगे, हम भी देखेंगे, और जो लोग भविष्यवाणियां कर रहे हैं कि आने वाले वर्षों में bhim army, आजाद समाज पार्टी और चंद्रशेखर आजाद बहुजन समाज की सबसे बड़ी ताकत बनकर उभरेंगे, बहुजन समाज की कमान संभालेंगे और बहुजन समाज की राजनीति को बुलंदियों पर पहुंचाएंगे। तो दोस्तों, ये था मेरा आज का मुद्दा। देखते रहिए Desh Rojana. मिलते हैं कल फिर नए एपिसोड में नए मुद्दे के साथ। जय हिंद, जय भारत, जय संविधान। नमस्कार।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।